तीन प्रकार के मंत्र होते हैं, एक डॉट वैदिक, दो डॉट तांत्रिक और तीन डॉट शाबर मंत्र। पहले तो आपको यह तय करना होगा कि आप किस तरह के मंत्र को जपने का संकल्प ले रहे हैं। शाबर मंत्र बहुत जल्द सिद्ध होते हैं, तांत्रिक मंत्र में थोड़ा समय लगता है और वैदिक मंत्र थोड़ी देर से सिद्ध होते हैं। लेकिन जब वैदिक मंत्र सिद्ध हो जाते हैं और उनका असर कभी समाप्त नहीं होता है। मंत्र जप तीन प्रकार है, एक डॉट वाचिक जप, दो मानस जप और तीन उपांशु जप। वाचिक जप में ऊंचे स्वर में स्पष्ट शब्दों में मंत्र का उच्चारण किया जाता है। मानस जप का अर्थ मन ही मन जप करना। उपांशु जप का अर्थ जिसमें जप करने वाले की जीभ या ओष्ठ हिलते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन आवाज नहीं सुनाई देती। बिल्कुल धीमी गति में जप करना ही उपांशु जप है। मंत्र नियम। मंत्र sadhana में विशेष साथ देने वाली बात है मंत्र का सही उच्चारण। दूसरी बात, जिस मंत्र का जप अथवा अनुष्ठान करना है उसका अर्घ्य पहले से लेना चाहिए। मंत्र सिद्धि के लिए आवश्यक है कि मंत्र को गुप्त रखा जाए। प्रतिदिन के जप से ही सिद्धि होती है। किसी विशिष्ट सिद्धि के लिए सूर्य अथवा चंद्रग्रहण के समय किसी भी नदी में खड़े होकर जप करना चाहिए। इसमें किया गया जप शीघ्र लाभदायक होता है। जप का दशांश हवन करना चाहिए और ब्राह्मणों या गरीबों को भोजन कराना चाहिए। मंत्र को सिद्ध करने के लिए पवित्रता और मंत्र के नियमों का पालन तो करना जरूरी ही है, साथ ही यह समझना भी जरूरी है कि मंत्र को सिद्ध करने का विज्ञान क्या है। मन को एक तंत्र में लाना ही मंत्र होता है। उदाहरणार्थ, यदि आपके मन में एक साथ एक हजार विचार चल रहे हैं तो उन सभी को समाप्त करके मात्र एक विचार को ही स्थापित करना ही मंत्र का लक्ष्य होता है। यह लक्ष्य प्राप्त करने के बाद आपका दिमाग एक आयामी और सही दिशा में गति करने वाला होगा। जब ऐसा हो जाता है तो कहते हैं कि मंत्र सिद्ध हो गया। ऐसा मंत्र को लगातार जपते रहने से होता है। यदि आपका ध्यान इधर उधर भटक रहा है तो फिर मंत्र को सिद्ध होने में भी विलंब होगा। कहते हैं कि करत करत अभ्यास से जरमती होत सुजान, रसरी आवत जात से सिल पर परत निशान। इसी तरह लगातार जप का अभ्यास करते रहने से आपके चित्त में वह मंत्र इस कदर जम जाता है कि फिर नींद में भी वह चलता रहता है और अंततः एक दिन वह मंत्र सिद्ध हो जाता है। दरअसल मन जब मंत्र के अधीन हो जाता है तब वह सिद्ध होने लगता है। अब सवाल यह उठता है कि सिद्ध होने के बाद क्या होता है या कि उसका क्या लाभ। मंत्र से किसी देवी या देवता को साधा जाता है, मंत्र से किसी भूत या पिशाच को भी साधा जाता है और मंत्र से किसी यक्षिणी और यक्ष को भी साधा जाता है।
मंत्र जब सिद्ध हो जाता है तो उक्त मंत्र को मात्र तीन बार पढ़ने पर संबंधित मंत्र से जुड़े देवी, देवता या अन्य कोई आपकी मदद के लिए उपस्थित हो जाते हैं। ऐसे भी कई मंत्र होते हैं जिनमें किसी बाधा को दूर करने की क्षमता होता है तो उन्हें जपने से वे बाधाएं दूर हो जाती है। मंत्र sadhana भौतिक बाधाओं का आध्यात्मिक उपचार है। यदि आपके जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या या बाधा है तो उस समस्या को मंत्र जप के माध्यम से हल कर सकते हैं। मंत्र के द्वारा हम खुद के मन या मस्तिष्क को बुरे विचारों से दूर रखकर उसे नए और अच्छे विचारों में बदल सकते हैं। लगातार अच्छी भावना और विचारों में रत रहने से जीवन में हो रही बुरी घटनाएं रुक जाती है और अच्छी घटनाएं होने लगती है। यदि आप सात्विक रूप से निश्चित समय और निश्चित स्थान पर बैठक मंत्र प्रतिदिन मंत्र का जप करते हैं तो आपके मन में आत्मविश्वास बढ़ता है, साथ ही आप में आशावादी दृष्टिकोण भी विकसित होता है, जो कि जीवन के लिए जरूरी है। साबर का प्रतीक अर्थ होता है ग्राम्य, अपरिष्कृत। साबर तंत्र तंत्र की ग्राम्य शाखा है। इसके प्रवर्तक भगवान शंकर प्रत्यक्षतया नहीं है, किंतु जिन सिद्धों ने इसका आविष्कार किया वे परमशिव भक्त अवश्य थे। गुरु गोरखनाथ तथा गुरु मच्छंदरनाथ साबर मंत्र के जनक माने जाते हैं। अपने तप प्रभाव से वे भगवान शंकर के समान पूज्य माने जाते हैं। अपनी sadhana के कारण वे मंत्र प्रवर्तक ऋषियों के समान विश्वास और श्रद्धा के पात्र है। सिद्ध और नाथ संप्रदायों ने परंपरागत मंत्रों के मूल सिद्धांतों को लेकर बोलचाल की भाषा को मंत्रों का दर्जा दिया गया। साबर मंत्रों में आन और शाप, श्रद्धा और धमकी दोनों का प्रयोग किया जाता है। साधक याचक होता हुआ भी देवता को सब कुछ कहता है, उसी से सब कुछ कराना चाहता है। आश्चर्य यह है कि उसकी यह आन भी काम करती है। आन का अर्थ है सौगन। शास्त्रीय प्रयोगों में उक्त प्रकार की आन नहीं रहती। बालसुलभ सरलता का विश्वास साबर मंत्रों का साधक मंत्र के देवता के प्रति रखता है। जिस प्रकार अबोध बालक की अभद्रता पर उसके माता पिता अपने वात्सल्य प्रेम के कारण कोई ध्यान नहीं देते, वैसे ही बालसुलभ सरलता और विश्वास के आधार पर साबर मंत्रों की sadhana करना वाला सिद्धि प्राप्त कर लेता है।